तो स्टूडेंट्स यह हमारा Jamaican fragment chapter का यह दूसरा पार्ट है। पहला पार्ट हमने कर रखा हुआ है, जिन्होंने नहीं देखा है वो देख ले, उसका दूसरे पार्ट पे आए। तो दूसरा पार्ट क्या होता है, फॉर अ होल डे, पूरे दिन जो है I puzzle over this problem, यह जो है ब्लैक मैन पे जो अत्याचार किया जा रहा था बच्चे पे, उसको देख कर पूरा दिन यह सोचते हैं। पूरा दिन इनका इस बात में बीत जाता है कि वाट सेकेंड, आखिर ऐसा हो कैसे सकता है। When I passed by the afternoon, लेकिन जब वो आफ्टरनून के समय जब वहाँ से गुजर रहे होते हैं, the little boys were not there, दोनों बच्चों में से कोई वहाँ अवेलेबल नहीं था। That evening I thought deeply on the subject, उस दिन उस शाम को जो है यह बात उनको काफ़ी चिंताजनक लगी और उन्होंने पूरी रात इस पे सोच के समय बिता दिया कि ऐसा कैसे हो सकता है, हमारा समाज आखिर जा कहाँ रहा है। अगली सुबह बॉयज जो है फिर वहाँ पहुँचे थे। And a man was standing at the gate, और एक मैन गेट पे खड़ा होकर उनको देख रहा था। I stop and look, ये भी जो है ना राइटर भी खड़ा होकर देखने लगते हैं, just to see what the white boy was making his little servant do. इनके दिमाग में यही रहता है कि भाई वाइट बॉय ऑनर है, मालिक है, और यह जो है लिटिल बॉय सर्वेंट है। ये भी देखना चाहते थे कि वही वो वाइट बॉय सर्वेंट के साथ क्या कर रहा होता है। To my utter astonishment the dark boy was standing imperiously up down the lawn while the white youngster walk abjectly behind him. अब यह देखते हैं कि वह जो ब्लैक बॉय जो था ना, वह पूरा एकदम टाइटली एकदम मतलब देखा जाए तो काफ़ी स्ट्रांग तरीके से क्या था, उस लॉन मतलब मैदान में खड़ा था, और वाइट बॉय जो है एब्जेक्टली उसे क्या कर रहा था, पीछे पीछे जो है ब्लैक बॉय के घूम रहा था। अब एब्जेक्टली का मतलब यहाँ देख लेते हैं स्टूडेंट्स, विदाउट एनी प्राइड और सेल्फ रिस्पेक्ट, मतलब ऐसा मानो कि अभी देख के लग रहा था कि ब्लैक बॉय जो है काफ़ी रिस्पेक्ट में है, काफ़ी प्राइड में है, काफ़ी गर्व में है, और उसके पीछे जो है ना ये जो वाइट बॉय जो घूम रहा है ना, मतलब समझो इसे कोई रिस्पेक्ट ही नहीं है। गेट मी बनाना, मुझे एक बनाना दो। लिटिल वाइट बॉय, अब ब्लैक बॉय बोल रहा है मुझे बनाना दो। वाइट बॉय तुरंत दौड़ के घर में जाता है और बनाना लेकर आता है। पील it for me, मेरे लिए इसे छीलो। अब ब्लैक बॉय ऑर्डर कर रहा है और वाइट बॉय उसे क्या कर रहा है, छील कर दे रहा है डार्क बॉय को। अब क्या है यहाँ पर डार्क बॉय जो है ना वो मालिक का रोल कर रहा है और black boy sorry black boy मालिक का रोल कर रहा है और वाइट बॉय उसको फॉलो कर रहा है, उसके बातों को जो जो ऑर्डर दे रहा है वाइट बॉय वो पूरा कर रहा है। I saw it now, writer अब देखते हैं, this was indeed a game. अच्छा तो यह अब राइटर को समझ में आया जा रहे ये तो गेम खेल रहे थे।
A game I had play as child, जो कि बचपन में यह गेम राइटर भी कभी खेला खेले होंगे, इन्हें याद आता है। Each boy took in turn every alternate day to be the boss and the other slave, जिसमें क्या होता है अल्टरनेट एक एक दिन चेंज करके बच्चे राजा और नौकर बनते हैं। एक दिन कोई और बनेगा, दूसरे दिन कोई और बनेगा। It had been a great fun to me as a youngster. Writer बोलते हैं इसे देख के मुझे एज ए यंगस्टर काफ़ी अच्छा लगा। I smile as I remembered. अब इसे राइटर क्या क्या सोच कर कल गए थे ना, उन्हें यह सोच कर ही अपने आप पे हंसी आती है। I look at the man standing by the gate. फिर राइटर उस इंसान को भी देखते हैं जो गेट पे खड़ा होकर उन्हें देख रहा होता है। वह जो है एक वाइट मैन होता है जो गेट पे खड़ा होकर देख रहा होता है। I remember what I had thought yesterday. अब जो है ना राइटर सोच रहे हैं जो भाई बताओ मैंने कल क्या क्या सोच लिया था। राइटरों को लगा कि यह सीरियस बात है, गेम वोम नहीं चल रहा है, सीधी सी बात है, हमको भी लगा था शुरू में पढ़ रहे थे तो। He no doubt I thought to myself was wondering if the black race is superior to white. Writer सोच रहे हैं बताइए इसमें कोई डाउट नहीं है, अगर मैंने कल ना देखकर डायरेक्ट और आज देखा होता तो आज मैं फिर से सोचता कि ब्लैक मैन या ब्लैक इंसान जो है वो वाइट के साथ क्यों ऐसा कर रहा है। I laugh gently to myself, इसे अपने आप पे क्या होता है, हंसी आती है। क्या आती है कि, कि how silly grown ups are, मतलब जैसे जैसे बड़े हो रहे हैं ना, कितना मैं, मैं मतलब सिली मतलब मूर्खों वाला काम कर गया। How clever we are, how wonderful able we are in impute, मतलब हमारा दिमाग या हम कितनी जल्दी कितनी चालाकी से किसी भी चीज़ को जो है इम्प्यूट कर लेते हैं, समझ लेते हैं। Deep motive to childish action, एक छोटे से बच्चे को के एक्शन को देख के या उनके द्वारा किए गए काम को देख के हम क्या-क्या विचार बना लेते हैं। This man I said to myself, यह बात अपने आप को राइटर बोलता है। Will puzzle all day on whether the black will eventually rise and rule the world because he think he sees a little black boy realizing as a teen tender age his superiority over the white. अब कहानी देखो कितना ज़बरदस्त है। यहाँ पर जो वाइट मैन जो गेट पर खड़ा था ना, अब वो बोलता है राइटर से, जो देखिए टाइम कितना बदल गया है, मैं सोच रहा हूँ कि जो है ना लिटिल ब्लैक बॉय है ना, एक दिन क्या होगा काफ़ी मतलब आगे चलकर काफ़ी बड़ा और सुपर होगा कि ना, ओवर द वाइट्स, वाइट्स के ऊपर। I will save him save him his puzzle, I will explain to him, I went across to him. Writer बोलते हैं कि ऐसा ख्याल उसके मन में भी आएगा वाइट वाले का, और मैं भी आ भी गया है तभी उसने यह बात बोला है। तो I will save him this his puzzle, मतलब वो जिस तरह फंस रहा है ना देखकर, तो जिस तरह मैंने वाइट को देखकर मैं फंसा हुआ था ना, हो सकता है यह मैन भी ब्लैक की एक्टिविटी को देख के फंसे, तो इसलिए राइटर डिसाइड करते हैं कि मैं उसे समझाऊंगा।
कि ऐसा नहीं है, यह बस एक गेम है। अब राइटर जो है ना, जाते हैं उस आदमी के पास, बोलते हैं कि I know what are you thinking, मुझे पता है आप क्या सोच रहे होंगे। You are thinking that maybe black race is superior to white. तो आप यही सोच रहे होंगे कि ब्लैक जो है वाइट से आगे है, चूँकि जैसा राइटर ने सोचा था कि वाइट ब्लैक से आगे है, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम देखे थे, और यहाँ भी इनके दिमाग में है कि यह जो गेट पर जो इंसान जो खड़ा है ये भी यही चीज़ सोच रहा होगा। Because you just see the little dark youngster on the lawn ordering the little white boy, क्योंकि राइटर बोल रहे हैं उस इंसान से क्योंकि आपने अभी देखा कि ब्लैक बॉय जो है वाइट बॉय को ऑर्डर दे रहा है, सो आप सोच रहे होंगे कि ब्लैक रेस आगे है या ब्लैक बॉय आगे है वाइट बॉय से। Don't think that it is a game they play. तो राइटर बोलते हैं उस इंसान को आप कुछ उल्टा मत सोचिएगा जैसा मैंने सोचा था, ये बस एक गेम खेल रहे हैं। Alternate days one is boss other is servant, it's a grand game. इस गेम का नाम क्या है? ग्रैंड गेम है। इसमें डेली जो है ना बच्चे किसी दिन बॉस बनते हैं, किसी दिन सर्वेंट बनते हैं। I use to play it and maybe did you. मैंने यह गेम खेला हुआ है, राइटर बोल रहे हैं, हो सकता है आपने भी खेला हो। Yesterday I saw the little white boy bossing the dark one. Writer बता रहे हैं कल ही की बात है, मैंने देखा व्हाइट बॉय जो है बॉस का रोल कर रहा था और डार्क बॉय जो है उसको फॉलो कर रहा था, और मैंने पूरा दिन यही सोचकर बिता दिया कि वह जो कितना भयावह दृश्य है यंग लाइफ, क्योंकि उस बच्चे का ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगा। We are silly, we are grown ups, are we are not we. Writer बोलते हैं हम लोग काफ़ी सिली हैं, क्योंकि हम लोग जैसे इतने बड़े हो गए फिर भी बच्चों के एक्शन को देखकर डिसाइड नहीं कर पाए, अच्छा ओपिनियन नहीं बना पाए। तो एक छोटा सेक्शन को देख के हमारे दिमाग में क्या-क्या बातें आने लगी। The man was surprised at my outburst. Outburst का मतलब होता है कि मैंने, राइटर बता रहा है कि मैंने उसे जो एक्सप्रेशन के साथ उसे जो बात बताया, इस पर वो इंसान जो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हो गया और वह मुझे हंसते हुए देख रहा था, क्योंकि I know all about the game he said. वो वाइट मैन, वो जो गेट पर जो वाइट मैन था वो बोल रहा है सर मुझे इस गेम के बारे में पता है। The boys are brothers, यह जो बॉयज जो हैं दोनों एक दूसरे के भाई हैं और दोनों मेरे सन है, सन मतलब बेटे हैं। He pointed he pointed to a handsome brown woman at the veranda. वो एक बरामदे में खड़ी हुई एक हैंडसम वुमेन की तरफ इशारा करके बोलता है, who had just come to call in the children, जो बच्चों को बुलाने आती है कि नहीं जो बच्चों आओ खाने का समय हो गया है। वो क्या है, मेरी वाइफ है। अब राइटर फिर से राइटर को हंसी आती है। My spirit laugh with me, अपने आप पे हंसी आती है। This is Jamaica I said in my heart. तो राइटर अपने आप को बोलते हैं भाई यह जमाइका है, यहाँ कुछ भी हो सकता है।
This is my country, यह मेरा कंट्री है, मेरे पीपुल है। I look at the white man, या वाइट मैन को देखते हैं और ही वो ये वाइट मैन जो है ना इनके ऊपर हंस रहा था। Well we will miss the train tram if you don't hurry he said. और वो बोल रहा है कि अगर चले हम लोग जल्दी चले नहीं तो हमें ट्रामा हम लोग का क्या होगा, छूट जाएगा। तो भाई सारा का सारा कन्फ्यूजन राइटर को ही था। पहले दिन वाइट मैन को देखते हैं तो उन्हें लगता है वाइट मैन गलती कर रहा है, दूसरे दिन ब्लैक को देखते हैं तो सोचते हैं जी ये दूसरा आदमी जो देख रहा है वो भी यही गलती कर रहा होगा। उसे समझाने जाते हैं तो बाद में पता चलता है कि वो तो उन्हीं का लड़का है। तो राइटर खुद कंफ्यूज रहते हैं कि नहीं, बाद में सारी चीज़ें क्लियर हो जाती है। होप आप लोगों का भी सारा डाउट क्लियर हो गया होगा स्टूडेंट्स। तो स्टोरी काफ़ी मज़ेदार था। उम्मीद करता हूँ कि आपको स्टोरी अच्छी लगी होगी। एंड जब अच्छी लगी होगी तो मैं आपसे उम्मीद कर सकता हूँ कि आप कम से कम हमारे पेज को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और ChimpubhaiaEducation को प्लीज़ एंड प्लीज़ जितना हो सके उतना सब्सक्राइब करें, अपने ग्रुप में शेयर करें। स्टूडेंट्स, मैं बहुत जल्दी साइंस और एसएसटी के भी वीडियो अपलोड करूंगा इंग्लिश कंप्लीट हो जाने के बाद। तो मुझे आप लोगों का प्यार चाहिए और आप इसी तरह से अपना सपोर्ट देते रहिए। धन्यवाद।